हलो दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्त शचिन और स्वावत आपका मेरे यूट्यूब चैनल वी बाइलोजकल में तो चलिए शुरू करते हैं अपना नया चैप्टर चैप्टर नमबर फाइव जो कि जनेटिक्स है इसके बारें बढ़ते हैं बढ़ी आशानत है यह किसी तो चलिए शुरू करते हैं मतलब कि जब एक PD से अगली PD में करेक्टर पास होने होते हैं तब वो किस तरह से आगे जाते हैं और जो उनके इंदर बदलाव आते हैं उनका रीजन क्या होता है पूमिस के इंदर पढ़ने वाले हैं वो एवर वन्डर्ड वाइन ऐलिफेंट आलवज गिव बर्थ ओनली दूब बेबी ऐलिफेंट इनको पहले लाइन में क्या आगा है कि क्या आपने कभी सोचा है कि वहाथी का बच्चा हाथी क्यों होता है कोई और जानुमर क्यों नहीं यहां मैंगो प्लांट में मैंगो क्यों लगते हैं और कोई फूट क्यों लगता गेवन दैदे डू बई पता है यह भी लगते हैं बस आर्थ और स्प्रिंग एडेंटिकल टूथे लेकिन क्या वो सेम होते हैं और तो डिफरेंटिकल टूट के बढ़ेंगे बारे में बदाएगी जनेटिक्स इसके बाद दोस्तों यह वह कुछ जुड़े होए कोश्चन इनके पाड़े में पड़ेंगे साइन्टिफिकली इने ब्रांच व पालोजी मतलब कि अगर दो भाई सेम है तो क्यों है तो वाई डिफेंट है तो क्यों है वो हम पढ़ेंगा scientific basis variations क्यों होते हैं similarities क्यों होती है these subject deal with the inheritance as well as the variation यहां बात करते हैं किसकी inheritance की character pass कैसे हुए और variation की तो पास हुए तो पेरेंट से हुए तो बच्चों के जैसे होने चाहिए थे लेकिन वह different क्यों हुए variation of the character from the parent to the offspring मतलब कि जो offspring होते है बटो बच्चों यह होती है तो यह लिखा कि variation क्यों होती है बच्चों मेरे पेरेंट से में inheritance of inheritance is the process by which character are passed from one person to next यह आगए आपके definition यहां से inheritance की it is the basis of heredity heredity का one scrum का यह principle है basic है और variation of difference यहां गई variation is the degree by which degree of difference degree by which progeny differ from their parents यह वो degree है जिससे एक बच्चा अपने पेरेंट से difference करता है तो degree कितने percent है काफी बच्चे बिलकुल similar होते हैं काफी बहुत अलग होते है human knew from as early as 8000 to 100 BC 8000 से 10 साल पर लगए बात करें the one of the cause was variation was hidden in sexual reproduction यह माज़ा था कि इसका क्या जो डिफ्रेंट से वो छेपा होगा है they exploit the variation that were naturally present in the wild population of plant and animal to selectively breed and select for organism that possess desirable character तो वो क्या करते थे हमारे इंसेस्टर जो पसंद के जान वोड़ा थे न उनको आपस में breed करवाते हैं और एक hybrid बना लेते हैं उनके लिए सिंपल था सब कुछ for example दाव artificial selection and domestication from ancestral बात करते हैं किसकी domesticate करना जंगली आनों को पालतू बनाना कि क्या किया ancestral wild cow we all know Indian breeds आईवाल हम जानते हैं इनको Punjab की we must however recognize that दाव our ancestor knew about the inheritance of the character तो उससे क्या जलता है कि हमारे ancestor को पता था हमारे पूरोज़े को पता था कि character कैसे पास होते हैं एक पीड़े से दूसरी पीड़े में बदलाव कैसे आते हैं they had very little idea about scientific wishes लेकिन को scientific wishes के बारे में बहुत ही काम idea था अब आता है आपका दोस्तो और आते हैं इनगे सेंचूरी के मिड़ की बात है जब अनिस्टेंडिंग मतलब बनाई जा रही थी सम्झा जारा आते है निए इसको तो तुस टैम पर एक सेंटिस ते जोर्ज Gregorg Mendel John and Mendel is G.J. Mendel इसके सारे नाम है G.J. Mendel Gregorg, John and Mendel या फिर Gregorg Mendel Conducting a hybridization proposed the law of inheritance in living organism और अपनी थिरी दिरिंग मेंडल इन्विस्टिगेशन इन्टु इन्टु इन्हेरिटेंट्स पैटर्न इट वाज फॉर दा फॉर्स ताइम्टिकल अनलेसिस और मैथमेटिकल लोजिकल देखो भी इट वाज फॉर्स ताइम्टिक्स और मैथमेटिकल लोजिक्स को पहली बार बाइलोजिकी प्रोब्लम को सॉल्ड करने में इस्तेमाल किया गया था इस एक्सपरिमेंट हैद अलार्ज सेंपलिंग साइज उसने बहुत सेंपल लिए विच गेव ग्रेटर ग्रेडिविटी तो डेटा ही प्लेक्टिट और उस डाटा ने बहुत उस डाटा को जाटा है कि इसने कैसे इस थोरी को एक्सपरिमेंट किया आल्सो दा कन्फरमेशन ओफ इस इनफरेंट्स फिरमेंट उसने चीजों को मिक्स मेंच करके देखा टेस्ट किया उस यह पता लग गया कि वो जो थो थोरी हैं वो पक्के कुछ जनल ढूल सी हैं जिनकी करेक्टर के पास होने में ना की वो बस कोई तुक्के आइडियास नहीं थे वो जर्नली रूल्स से निकाल लिए थे उनके मेंडल इंवेस्टिगेटेड करेक्टर इन दा गारड़न पी ब्लाट आट वर मेनिफेस्टड एज टू अपॉसिंट त्रीट वेंडल ने गारड़न पी के करेक्टर्व को लिया जिसने उसको बोला दो आपोजिट टेट जैसे कि एक बड़ा पोदा लिया टोल और एक लि प्यार किया जिसने क्या गहा इंटेंस के रूल को गवन किया गवाई दी विच वाज उसके ही रूल को बाद के साइंटिस ने फोलो किया और आगया ने वाले डिफिरेंट वेरिशन सबसे भरे चीज़ों को भी देखना समझना स्टार्ट कर दिया इसके बाद आता है दोस्तों अपका मेंडल कंडुक्टिट सच एक्सपेरिमेंट मेंडल ने क्या किया इन एक्सपेरिमेंट को किया मेंडल कंडुक्टिड सच आर्टिविचल पोलिनेशन क्रोश-पोलिनेशन एक्सपेरिमेंट यूजिंग स्टेवरल टू बिंटिंग करवाया टोल को टोल से जब तक करवाया जब तक वो शोर नहीं वागे अगले दो मेरे पास 10 seeds है वो टोल ही होंगे ग्रीन को ग्रीन से यलो को यलो से ट्वाफ को ड्वार से और उसने डूंडी जो लगा थार एक ही करेक्टर को दिखाते रही हो मेंडर से लेक्टेड 14 टू ब्रीडिंग पी प्लाट वेराइटी एज पेयर विच वर सिमलर except for the one character with the contrasting trait उसने चोदा डूंडे ठीक है चोदा प्रू लाइं साथ करेक्टर की ठीक है कुछ स्मूद थी कुछ यलो थी कुछ ग्रीन थी स्मूद और इंफ्लेटिड थे ग्रीन यलो पोर्स थे टॉल और अफ्लांट थे तो यह दे करेक्टर अब इसने एक्स्पेरिमेंट कैसे कि आप वहम पढ़ेंगे अपनी अगली वीडियो में थैंक यू जै जै वारत और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले